दोस दिन सम्मको पिंडदान ले एक आत बरावर को शरीर बंदा समनेर यह भागवान ले भन्नु बायो पिंडदान गरिशे के पचे तेरो दिन को पुन्य तिति समात्त भय पची परिवार मा रमाईलों बनाऊंचान अब टिकाटालो गरचान गरणपनी पवारचा नगर्रकावन चान तर यह शास्रमा बताईयो दोस दिन सम्मको पिंडदान ले अब उसको एक आत बरावर को शरीर बंचा अब तेस पाची तेललाई यह मदू तरले अब नरको यातन भोगावन वने लियर जान चान यहां परिवार का सदस्यारू अब उच्छाब मनाऊंचान तेरो दिन को पुन्य तिति मनाऊंचान लयर नुशाई प्रथम दिन को पिंडदाले सीर बंदा सा किन बंदा हैरी शर सरीर मनाऊंचा यहर नुशाई कती दुखत कुरा सा सुखत कुरा वही नुद क्रिष्ट आध्यात्मिक जानकारी हर का लाइगी नेपाल के पईलो शुद्ध आध्यात्मिक चानल टीवी लॉजिकल क्रिष्णलाई सब्सक्राइब गर नबलनुवला रहरिक अपडेट्स का लागी यो बेल आइकन पनी दबैदीनो हला तीने मुनी हरले प्रातकालीन कर्म गरी शके का बखत मा सुता नाम का पौराणी का आउनु भयो तब ती सनकादी हरुले आधर पुर्बख पुजा गरी वांसंग प्रश्ण गरनु भयो ये सुतजी हजुरले धेरै प्रकार को भगबद मारग बताउनु भयो अब येमलोक को बाटो कोस्तो स सुन्न चाहांचू तेस्ता संसार को दुख कोस्ट नास गरने साधन रयोलोकर पररोकलाई सुखा हुरे उपाये बताउन तपाई योग्ये हुनाँच बताउनु हसूतजी आग्या गरनुच शनकादी सुन्नु हसूत पापीलाई दुख दा अब येमलोक को बाटो भन्दसू तपयानले बड़ा सुन्दर प्रश्ण गरनु भयो जस्तेव वैकुन्ठमा भगवान विश्णुले गरूर जिला जुन काथा सुनाऊनु भयो तेही कथा मा अवस सुनाऊन ज्यादाई छू कुनै समय मा वैकुन्ठमा जगत गुरू भगवान विश्णु शुखा पुर्वक बशी रनु भायकुत्यों तेसेई बखत बिनता का पुत्र गरूर ले स्रीहरीलाइन नम्रता पुर्वक स्वधुनु भयो हाज जोडिर अजुर ले भक्तिको मारग धेरे प्रकार को बताउनु भयो और भक्तर को उत्तम गतिपनी बताउन भयो सो मैले सुने येस बखत मा अतेंत डर लाग दो येम लोग को मारग सुनने इच्छास हजुर का भक्तिले बिमुख भय का पापी त्या जान्चन वनने सुने कुसु आपनो बसमा रयको जीवरो ले सुगम्र सजीलो हजुर को नाम नजपी नरक परने मनुष्य टेस्को जन मा बेरत हो तो गरुड दिले या भन्नुवाये त्यास को जान मा बेरत हो ती नराधम हन। नरहरु मतेका सब्ढध अधम हुन। ये प्रबु ये भगवान पापी मनुष्य को जोगती होंचा, सु मेरा उपर क्रिपा गरी भनी वक्षिवस, पापी हरले यमलोक मा जादा कस्तो दुख भोगनु परदाशा, ये स्तो गरुड जीको प्रस्ण सुनी, स्री भगवान आग्या गरुनु होंचा, ये पक्छिंद पापी हरु यमलोक जान्चन त्यो बाटो सुन्दै मा डरलाग दोशा, ये गरुड सुना, जो मनुष्य सदैं पाप गरचा, दया धर्मले बरजित छा, दुष्टको संग गरदाशा, सत्सास्त्र र सत्संगले रहीत छा, ममताले युक्त मदान्द भयको, धनले राक्षे स सबाब भयको शा, मेरा भक्तिले हिन भयको अनि अभिमानी शा, फेरी चित्त भ्रांतिले युक्त भय महरूपी जालले ढाकिये भुशा, कामभोग इस्त्री मा आसकत भयको येस्तो मनुष्य अशुची दुखदायक नरक्त मा गीर्न जान्षन, जो मनुष्य ज्यानी शन भ येम को यातना भोगनो पर्षा तीनले, पापी अरुको जो दुखाले पईले र अंतकालमा पनी होंचा तीनी अरले जासरी येमलोग मजांचन सोभांचु लव सुना, पुर्वा को शुकर्म को भोग गरी कर्म को योगले मनुष्य लाई व्याधी लाक्षा, अमिया आप राउन जल्सामा सवैतिरा राम्रों उन्चा शरीर भनी स्वस्था चिटिक कर्राम्रों, सवैतिरा फाली भाप, तर जब पुर्वा जन्म को शुकृति कर्म, पुन्य कर्म छिन्ण होदे जांचा तेस पचि अब पाप कर्म को पालो आउंचा त्या या भागवान हरी पानी यह इकुरा बताऊनो भायो तेस पचिक कि अउंचरे सब बंदा पराथमात रोग लागदाशा अने किसिम को ब्याधि ले सता उन्दा थालदाशा पुरुवा को सुकर्म को भोग गरी कर्म को योगले मनुशेला ब्याधि लागदाशा तो पहला को पुन्य कर्म को फ सुरुखत भाय को छांदो जिवने आशा गरतः सतर काल रुपी सर्पले ग्रास गरेको अग्यानी हुनाले जान दाइना तैस्तो मरने बखत्मापनी मैईले ने इस्त्री पुत्रा दी पालन गरी रहेको छुवने ठान चा और ने मरने ब्याला भोवने जान्दाईना अग् आपना बंदु अरु अरी परी रहे का सया मरें बोलन नसकी कालपास मा पुर्धास बंदु अरुशन पनी बोलन शागदेना कसे शंग पनी उसले बोलने चेहटे करना साथ जती ताकत थे हो जो आनीम सबय ताकत जती नाना भाती बोलेर प्रभुकु नाम नजा पीकन दुरुपाइट गरे गोंचे अब क्या उसको ताकत नुश आमी अरले योजनु बोलने शक्ति पनी के समयले मात्र दिये पुश आमरों वे मुह बाड जोन आबाज निसकरिया इसा थारीक्रिष्णा मामंत्रा जपनू परछ भक्ति जीवन में लागनू परछ राधाक्रिष्णा को कथा गरनू परछ अनियता जीवनमा द्खा पाईँच याँ अन्तिम ब्याला मात्मा गुर गुर होन्च याँ कवजम्मा वयर या ते बनियो यास्ता प्रगाले आशक्त आपना इस्त्री पुत्र दाजु भाई का बीचे मा रुदे रुदे मारण मा प्राप्त होन्छा मारद सत्यों यह गरुर जी अन्ते समय मा देवता को द्रिष्टी प्राप्त होना जान्चा कस्तो भने यह मदूतलाई पनी तेसले प्रतेक्षिद्येख दाशा यह मदूतला प्रतेक्षिद्येख दाशारी आपना अगाडी ठ्यक के मरणी वेलां मर अरुवेला पूर्वा को आपले भोगनो परने सवय कर्म जान्दा सा तर यही बोलन सगदे न बिचारा संपूर्ण इंद्रिये बिकल भयको चैतने जड़ भयर प्राणन तको बखत्मा यहमराज का दूतलाई नजी के ब्वासे को देखेरा छटपटाउंदा छा परनी ब्यालामा उल्ले यहमराज का दूतलाई देहता सारी विया क्ते बने कीन देखता सा किन वर्य त्यों गयाला उल्ले यहर न सकने दईवी शक्ति प्राप्ता गर्दा नजी के टाइम एरेर बशीर आएका होंच योपने जोग गरेको कुरा है ना तो निबले लागन जब हांचन यहमराजली तातो तातो डंडा अविया क्ते बनियों संपुण इंद्रे बिकल भयको चैतन निजड भार अप्णानां तको बखत माई यहमराज का दूतारले नजी की बशीको देखी छोटबड गर्दा सा कई चलना नसकी जब स्वास चलना थालिए तब त्यो भोगदा शा मुखमा र्याल काडेर काफो बांता गर्दा शा अदो दुआरले पापिको प्राण ज्यांच अदो दुआर वनेको जब ती यहरू पापि सास्त्रमा बताया उर्शा जले जीवन मेरादाकृष्ण को भक्ति नगरीकाना हई भक्ति नगरीकाना बिताये का एकुको आत्मा को अलगर उसकेंद टाइ। आत्मा तला बड़ा जिश्क्यों, यह ते बनियों, यह रनुसाई, कई चलना नसकी जबस्वास चलना थालियो, तब त्यो आतोर होंचा, त्यसला एक्षेन पनी कलपसमानूंचा, सवय बिशिले टोके को पिड़ा भगदा सा, मुखमा रियाल काडेर, कप बमन गवार दे अनि ब्रह्मा रंद्र बाड़ गवायो, ना थे टुपी बाड़ आत्मा निश्क्यों बानेता, सिधे भगवान को धाम में दांचा, कईले फर्का देना, वा उच्छा लोक में दांचा, तर तला बाड़ पनाड़ गवायो, शीधा नरक, सीधा नरक, यह तुतरले उले तल डर देखाऊ दसन। पी कस्ता दुथ हुनवं हात्मा पांसोलियेका नंग रात बजावने,चंचंच शंग अर्दे नंग्रा बजीर आएक होन्चा, यह ता दुथ हो एक अदले मुतु कांपने आबाज होन्चा, काल ठाड़ लाम कैस भाएका हती आर जस्ता नंग्रा इम राज का डर लाग क्वास्ता डर लाग क्वास्ता डर लाग कुल थाल लाम स्री अरीली वन्नोवाई अवा एरनोस हाँ हाँ गर्दे शरीर वाट अंगुष्ठ प्रमाड पुरुष्लाई दूत लिब्मादी यह मलोग देखाऊना लई जान्चन अवा त्याँ शरीर वड़ा जीगदा शन उसको आकार कोत्र होंच शरीर वड़ा जीगदा यो बुढीयओंला जत्त्र है बुढीयओंला जत्त्र मात्र ये होंच अओ अवा इसलाई कानलियर जान्चन यह लोग लियेर जान्चन देखाऊन्को लागे प्रारभ्द कर्मा भोगग अधरोनलाई गला मडवडीले बादी लामो बाटो लागदा शन जस्ते खुनीलाई राजा कसी पाय यले लोई जान चन तेसे इगरी लोई जान चन यसता प्रकारले लागेको प्राणीलाई दुतरू बारम बार नरक यस्तोस उस्तोस वने डर देखाउं दे लोई जान चन ये दुष्टा तो छीटो हिन यमराज का घर पुगे रत्मलाई गिसा आर दे लोई जान चन दुतको यसतो वचन शुनी बंदु अरलाई रुदे रुदे छोडी हाहा कार गर दे आपना बंदु ले त्याक गरीयोको छोँदो त्यस दुष्टा लाइ यमा दुतले ताड़नागर दे लोई जान चन दंडदा दिदै कुड़े कुड़े प यहाम्रो स्वामी को श्वामी को अधान मात्र पूगना गल्टों अधान्मा मत्र पूगना थेंगे भूगना और नरक्मालीक जान को उन्मात अधाना थे में यहामान ने hust appreciate यहां पापी वन्दे एम दूत अरले एस्तो ड़ देखाऊं चन्टरी अर्णुत आप उसको पूसा त्यां पोह उल्ली फूर्ति फार्थी गर्ना सक्षा परवाराइन त्योंक प्रदान्मंत्र एक प्रदान्मंत्र आजोसी, तिम्हे नारेड-म। पाप कर्मा समझी दुखा दाइग बाटा मा कुकुर आधी खाना जान चना, कुकुर अर्मे भाटुमा बोग तिरखाल लागेगो घाम डॉड़ीलो हाव अलेपी डित बाटा मा ता ता बाल्वा मा थी पानी नवएको रभास्न नवएको पीठमा कुर्राल यहानी यह कोई हेंड़न सब्सक्राइब ना तापनी कोरले हेंड़ता सल्लायर्मस कोस्तो डेंजर बाटो यहम लोग जानन पनी एसतो बाटो तोय गर जाननु परनी बाटमा अनिक डर लागदा तीखा तीखा राता राता आखा वैका कुगुर अरले to the Saturday the show Canada के जान हो हेंद भाश्त लाग तो ट्र फोल्ला yagra प्राई ने ताउ मों पीड़ेतऊंचा बाटमा ताता ता बालुः अटीनी थी भाणी मिन अ बालुः न फूSO पर निरोचा बालुः नकले परने खाओ तो दॉर्सा ग्मश्ती मेरमा भाणिना घ्काक मों तू पिठियों में कोर्रा लेहानियोको हिट्ण सब्सक्राइब करले लिए आम्मा आयवाब्बा मुअरे नीवाने लिए कि लेशा पचार पर्दा जती मूर्चा पर्दा पनी इंड्ने पर्षा पाप रुपी अंदकार ले यहम राजको घर मा पूर्याईयों तीन याद दू मूर्था मा यहम लोक मा त्यो मनुश्यलाई दूथार उले पुर्याउंचन र नरग देखाईंचा एर एर कुकुर एर पापी अले कस्ता कस्ता नरग भगनू परता है एर माती बाड़ एर बनेर देखाऊंचन मूर्था मा चाड़ोने डरलाग दोयातना देरी आका स्मार्ग बाट उहीं लियाऊंदासन ते घर में लियाऊंदासन जुन गार बाट उचले आपनो प्राणत्याग गरेको थ्यो आयर बासनाले बादियेको देहको इच्छ्या गर्दो छादो दूतका पासले बादियेको भोगतिर खाले पिडित भय रून चा पिंड़ धनाले बाधिको शायना बादि केया जन न वयको केई पनी कुरान वयको जंगल माद तेरी काल सम्म हावा भय दुखाले बंदासन और ठाथ प्रेट भयरत दुखाले बंदासन आवा शरीर मा गूँदासन काल्प बिते पनि आफुले कमाय को कर्म भोग न बाई मन खोराले प्रेतत्तो छुटस वनि दैहिक 10 दिन सम्मा क्रमेले पिंड़ देव है ये गरूर्तियो पिंड़को चार भाग गरींचा चार भाग पिंडामा दोइ भाग ले शरीर बन्दशा एक भाग युमा दूतलाईं एक भाग प्रेताले पाएंँग छा नव दिन समद येको पिंडाले स्रीर बन्द साथ 10 दिन को पिंडाले संपूर्ण शरीर बलले युक्त अउनछा डड़े को शरीर 10 दिन का पिंडाले एक हाथको शरीर फेरी तयार भै यह मलोग जानि बाटो मा सुब शुब कर्म भोगदा शाथ लैर नशा दौस दिन जम्मकों से फिन्ञाधान गुण द छिंदान चाथ बरावराग है अब कुरागरों से फिन्ञातल गर्णी शरीर चीछक्व के तेर जहाली को पुन्ने तिथी समापते कि परिवायर में परिवार मना तिका टालो तरहsomeल एक नवी अखासरा में बताईयों 10 दिन सम्म को पिंड दानले अब उसको एक आत बराबर को शरीर बन्चा रवत तेस्पची तेल लाई यमदु तरले अब नरक्को यातना भोगावन वने लियर जान्चान या परिवार्ग सदस्यरू अब उच्छा मनाउचान तेर दिनको पुन्ने थिती मनाउचान लएर जल दिनको पिंडले सीर बन्द अब न भाउक ना यम लोग को दंड़ जाकिन न नरक्को दंड़ बन सकिन तेस्को लाई निट गाएंचा तयो दास दिनको पिंडले सीर बनाऊद ते नुषण पुराप पुराई न? श्रीहरी अलगाडी बतावनुच पिंडले सरीर कसरी बंदस लव सुना प्रथम दिनको पिंडले सीर बंदस दोसरो दिनको पिंडले काद बंदस तेसरो दिनको पिंडले रिदय बंदस चोदो दिनको पिंडले प्रिष्ट अथपा पेठें बंदस पाँचों ले नावी, छईठों ले कम्बर गुया, सातों पिंडले हाड मासू बंदशा, आठों नो पिंडले भुडा पाव बंदशा, दस दिन मा संपुर्ण, भोग त्रिष्णा ले युगत भयको शरीर भयको, तेरों दिन मा ये मदू तरुले बादरला घिच्या जसरी, डोडिले बादे रत्यसलाई घिच्यार अल्वाई जांचन लयरूश। तेरोव दिनको पुन्यतिती समाप्त भयक्वाच्छी यमदु तरले बल्लाव ले नरक्को यातना भगाउनों मनेर। जसरी तियो बादरले चटगी देहौने चटगी कारुण चल। कुछले डोडिले बादेर बादरले गेच्यार अल्यर जांचन त्यसाई गरार त्योग पापी लाए गेच्यार अल्यर जांचन। ये गरूर जी बईतरने नदिला छोडेरा 26,000 योजन लामु यमलुको बाटो सा। 2200 योजन लाम। दिन अहु प्रेत निश्चाए 247 योजन हेड़ दसाव। कुरूर साथ विचित्रा आठ ब्रह्म बन पद्नाव दुखद दस नाना क्रंद एगार सुतब्त बार रौद्र तेर पयो वर्षन चौद सिताड्य पंद्र धर्म भवन सोर यम कुरी अगारी छन। यम पासले बादी अर रौदे रौदे पापी जोस आपनो घर त्यागी येवका सहर मल्लोव पूगयो येस प्रकार लयरन। कौधि पीडाऔ कास्टनों, मनुस्य जीवन पायार पनी रहाधा कृष्ण को भवक्ती बाजनों भवायो बेकार है भवायो भवायो अब pose ये अब प्रद्रकार गरुड पुराण को प्रथम अध्याय को कथा यही समाप्त भयकुषा अब आमी भोली अध्याय दोईको कथा सुन्ने सौंग अब त्यों पापीले तय गर्णु परेको यो सोर अटा गाउं अब त्यों को पीडाँंचा यहीं लों पून बनाड़ी वो सोर अब त्यों पून बनाड़ी अध्यात्मिक जानकारी हरका लागी नेपाल के पईलो शुद्ध अध्यात्मिक चानल टीबी लोजिकल कृष्णलाई सब्सक्राइब गर नबलनु अला फर एक अपडेट्स का लागी यो बेल आइकन पनी दवैदी नो हला है